Silchar Diaries में आप सबका स्वागत है। आज हम बात करेंगे Silchar में हो रहे फ्लैश फ्लड के बारे में। आज Silchar की जो हालत है, हम लोग इसलिए बहुत हद तक जिम्मेदार है, क्योंकि हम कचरा करने वाले हैं। दुकानदार से लेकर राह चलते लोग सभी रास्ते पे और नाले पे कचरा जैसे प्लास्टिक थर्मोकोल जो आसानी से नष्ट नहीं होते, वो बाद में नाले और नदियों को जाम कर देते हैं। गुटखा खाकर कहीं भी थूकते हैं, दारू पी के बॉटल नाले पे फेंक देते हैं। अगर हम दो दिन की बारिश भी झेल नहीं पा रहे हैं तो यह हमारी गलती है। नाले टाइम से साफ नहीं होते, ड्रेनेज सिस्टम अच्छे से आपस में कनेक्टेड नहीं है, फुटपाथ भी आधा अधूरा ही बना है। अब मानसून बारिश होना तो स्वाभाविक है, पर हमारे ड्रेनेज सिस्टम ऐसा नहीं है, यह हमने ड्रेन को कचरे से भर दिया है। हम Silchar वासी अगर इसी तरह अशिक्षित लोग जैसे कचरे को सही जगह नहीं फेंके तो ड्रेन बना के की किया फायदा। और हाँ, हमारे यहाँ जगह जगह पर डस्टबिन होना चाहिए ताकि राह चलते लोग कचरे को डस्टबिन में फेंक सके। पर हमारे यहाँ तो डस्टबिन दिखता नहीं। हम सबको अभी सुधर जाना चाहिए ताकि हम ऐसे फ्लैश फ्लड से बच सके। सब्सक्राइब करना मत भूलना अगर वीडियो अच्छी लगी तो।